बिस्मिल्ला ही रह्मान रहीम, असलाम लेकूम डियर स्टुरेंट्स, I am your teacher from the readers, Hafizabad. Today, our subject is Mathematics Class 3, Unit 5, Lecture 3, Exercise 5.3. So students, आज की हमारी exercise है 5.3, वो भी even और odd numbers के मताबिक हैं, तो स्टार्ट करते हैं अपनी exercise. Question A है, Write all the even numbers from 42 to 60, यनि 42 से लेकर 60 तक जितने भी even numbers हैं, हमने इन बॉक्से में लिखने हैं, तो सबसे पहला number होगा 42, जिसके बाद 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. Next है, Part B, Write all the odd numbers from 81 to 100, 81 से 100 तक हमने जितने भी odd numbers हैं, वो लिखने हैं, तो स्टार्ट करेंगे 81 से 81, 83, 85, 87, 89, 91, 93, 95, 97, 99. Next है, Part C, Color Even Numbers, Blue and Odd Numbers, Red, जो even number वाले बॉक्से हैं, उनमें हम blue color फिल करेंगे, और जो odd number वाले बॉक्से हैं, उनमें हम red color फिल करेंगे, जैसे, first box है 4, तो हम चाहते हैं, कि 4 एक even number है, इसलिए, हम 4 को blue से color करेंगे, इसी तरह 10 जो है, वो even number है, इसलिए 10 को हमने blue से color किया है इसे तरह 14, 16, यह सारे blue color, इनको हम blue color से पिल करेंगे, कि यह even numbers है, 20, 36, 50, 34, 32, 44, 6, 26, 18, 22, 24, 42, 30, 66, 44, 40, 28, 8, 64, 62, 56, 58, 52, 60, 48, 38, 54, 2, 74, 72, 76, 78, 82, और इस तरह 100, जितने भी even numbers होंगे, उनको आपने blue color से फिल कर लेना है, उन boxes को, और बाकि जो बाद जाएंगे, वो odd numbers होंगे, उनको आप लोग red color से फिल कर लेंगे, जैसे यहाँ पे 21, जो है, वो odd number है, इसलिए यहाँ पे हमने इसको red color से फिल किया, इसी तरह 35, यह एक और नमबर है, इसको हमने red color से फिल किया, इस तरह बाकि जितने भी odd numbers हैं, उनको आप लोग red color से फिल करेंगे, और even numbers को blue color से फिल करेंगे, तो students, हमारी exercise complete हुई, homework, solve part ABC of this exercise on your books, इस exercise के तमाम parts को आप अपने books पर solve करेंगे, thank you.